हेलो एवरीवन, तो जैसे कि आज की इस वीडियो में मैं आपको फुल इन्फॉर्मेशन अब बताने वाला हूँ। जिन लोगों को csab के बारे में नहीं पता होगा तो उन उनको आज की इस वीडियो में पूरा पता चलने वाला है कि csab क्या होता है और csab counselling कब होती है। तो सबसे पहले मैं एकदम सिंपल अपने इजी वर्ड्स में बताऊंगा कि csab counselling कब होती है और कैसे होती है। तो जैसे कि आपको josaa counselling के बारे में तो पता होगा, अगर नहीं पता होगा तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड की है इसके पहले, वो आप देख लीजिएगा। एकदम ईजी वर्ड में बताया कि josaa counselling क्या होती है और उसमें छः राउंड्स होते हैं। अगर ये करना है तो आप कंसर कर सकते हैं काउंसलिंग, वरना आपको जो राउंड में सीट अलॉट हुई है तो आपको वहाँ पे एडमिशन लेना पड़ता है या फिर आप फीस फ्रीज फ्लोट वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। तो जैसे कि csab counselling एक ऐसी काउंसलिंग है जो जो सीट जैसे कि जितने भी सीट्स कॉलेजेस में बचे रहते हैं, N I T, I I T, triple I Ts या जी एफ टी I S में जितने भी सीट्स बचे रहते हैं उन सब के लिए ये csab की काउंसलिंग होती है। csab की एक ऐसी काउंसलिंग होती है जैसे कि आपको थोड़ी ज़्यादा फीस देनी पड़ती है, जैसे कि फिफ्टीन थर्टी फाइव थाउजेंड ऐसे वो कैटेगरी वाइज फ़ीस रहती है, उतनी आपको देनी पड़ती है। और जैसे कि मैं यहाँ ये आपको आप देख रहे होंगे ये csab की 2023 की वेबसाइट अपडेट नहीं हुई है अब तक, ये 2023 की दिख रही है यहाँ पे। जब अपडेट होंगी तब ये मेरे चैनल पे वीडियो आ जाएंगे कि जब भी csab की काउंसलिंग चालू हो जाएंगी और जब भी ये वेबसाइट अपडेट हो जाएंगी तो मैं आपको मेरे ये यूट्यूब चैनल के वीडियोस में के माध्यम से आपको बता दूंगा। तो आपको करना क्या है, बस आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेंगी तो वीडियो को लाइक कर देना है। तो जैसे कि csab की काउंसलिंग एक स्पोर्ट्स राउंड समान ही काउंसलिंग होती है, आपको उतनी फ़ीस जितनी कैटेगरी वाइज फ़ीस है उतनी आपको पेड करनी पड़ती है। और ये स्पोर्ट्स राउंड है, मतलब जैसे कि आपको अगर सीट मिली है तो आपको वो लेना ही पड़ता है। अगर आपको सीट मिली है और अगर आपने वो सीट नहीं ली है और अगर आपने वो छोड़ दी है वैसी सीट तो आपके पैसे भी वापस नहीं मिलते हैं, वो पैसे आपको आपके चले जाते हैं। तो आपको सीट ऐसे आपको ये जो फील करना पड़ता है वहाँ पे कॉलेजेस, तो आपको बहुत केयरफुली फील करना पड़ता है। अगर आपको कोई दूसरा ही कॉलेज अलॉट हो गया है और जो आपको नहीं चाहिए था बट आपको उसमें एडमिशन लेना ही पड़ेगा क्योंकि फिर वो फ़ीस रिफंड होती नहीं है। तो आपको थोड़ा सोच समझ के वो काउंसलिंग करना पड़ता है क्योंकि पेमेंट थोड़ा ज़्यादा देना पड़ता है। तो इसी तरीके से मतलब ये काउंसलिंग होती है और ये josaa के काउंसलिंग के बाद ही स्टार्ट होती है। जितने भी कॉलेजेस में सीट बचे रहते हैं उस सब के लिए काउंसलिंग चलती है csab की। तो मैंने एकदम इजी वर्ड में बताया कि csab की काउंसलिंग क्या होती है और कब इसका जब भी इसका अपडेट आएगा तब आपको मेरे चैनल पे इसकी वीडियो मिल जाएंगी। तो उसके लिए आपको करना है चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करके रख दीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे।